नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है।
Hello everyone, welcome you all to Study for Civil Services. आज की हमारी डेट है 22 मार्च। 22 मार्च के हमारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स को हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहला है चाइना और रशिया के बीच में गठजोड़, अंतर्राष्ट्रीय अपराध न्यायालय इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट, फिर है भारत में वस्त्र उद्योग, डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल जो रक्षा अधिग्रहण परिषद है, फिर है वाहन कबाड़ नीति और तमिलनाडु के आदिवासी समुदायों की दुर्दशा। सबसे पहला हमारा है रशिया और चाइना के ऊपर। अभी यहाँ पर जो चाइना के यहाँ पर प्रेसिडेंट है जी जिनपिंग, वो यूक्रेन शांति योजना को आगे बढ़ाने के लिए रूस की यात्रा पर जा रहे हैं। यहाँ पर 20 से 22 मार्च के टाइम पीरियड में रूस के जो राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन ने निमंत्रण दिया था किसको? जी जिनपिंग को। ठीक है, फिर इसके बाद बीजिंग, बीजिंग जो है वो पहले रूस के आक्रमण की एक वर्षगांठ पर एक पत्र जारी किया और दोनों पक्षों को व्यापक युद्ध विराम करने के लिए कहा। उपरोक्त पत्र में पत्र में एक और बीजिंग के दृष्टिकोण ये कहते हुए प्रतिलंबित किया गया था कि वह देशों की संप्रभुता का समर्थन करता है। वहीं दूसरे ओर मध्यस्थ के रूप में यहाँ पर बीजिंग की साख पर सवाल उठाने के लिए पश्चिम की काफी आलोचना भी की गई थी। अब यहाँ पर जो है, यहाँ पर आप इसमें समझेंगे कि पिछले एक साल में चाइना जो है उन्होंने रूस के आक्रमण की निंदा नहीं की है और शांति का आह्वान किया, कि, लेकिन साथ ही साथ पश्चिम और नाटो के संबंध में रूसी सुरक्षा चिंताओं को उचित ठहराया। अब यहाँ पर हम लोग कुछ चाइना और रशिया के बीच में देख लेते हैं कि चाइना और रशिया के बीच में आपस में किस प्रकार के जो एक विवाद कह लो या किस प्रकार की चीजें हैं और रिश्ते इनके किस प्रकार के रहे, थोड़ा सा इनके बारे में देख लेते हैं। तो देखिए भाई, यहाँ पर सबसे पहली चीज तो दोनों देशों के बीच में जो संबंध है ना, वो आज के टाइम पे अमेरिका के साझा विरोध द्वारा परिभाषित है। दोनों के दोनों ही किसके अगेंस्ट जा रहे हैं? अमेरिका के। और यहाँ पर मॉस्को और बीजिंग जो है उन्होंने मिल करके यहाँ पर जो पश्चिम देश है ना उनके विरुद्ध शिकायतें शुरू करी। तो यहाँ पर दोनों का एक नया एम्बिशन हो गया, क्या करना है कि यूएसए को जो है ना एशिया की प्रमुख शक्ति के पद से हटाने की कोशिश करना है। दोनों ने यहाँ पर एक मतलब दोनों का कॉमन गोल आ चुका है और दोनों कंट्री ने यहाँ पर बीजिंग डिक्लेरेशन को भी साइन करा, बीजिंग घोषणा को साइन करा और यहाँ पर उन्होंने यही दोनों ने जो है आपस में बात करी है कि हम ये चीन और रशिया के जो गठबंधन से यूरोप में जो पश्चिम का टकराव हो रहा है उसको हम यहाँ पर और ज्यादा बढ़ाने की कोशिश करेंगे। दोनों का एक ही काम है कि भाई अपना आर्थिक व्यापार जो है संबंध है उसको साझा करना। तो ये उन दोनों ने यहाँ पर कोशिश करी और दोनों देशों ने अगले 30 वर्ष तक चीन को सालाना 38 बिलियन क्यूबिक मीटर गैस की आपूर्ति करने के लिए 400 बिलियन डॉलर का गैस सौदा भी दिया था। ठीक है भाई, तो ये सब भी आपको याद रखना है। बाकी दोनों ने यहाँ पर जो है बी आर आई, सबने पढ़ा है ना बी आर आई के बारे में, चाइना का बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है, जो चाइना का बेल्ट एंड रोड की जो पहल है उसमें यहाँ पर रूस के यूरेशियन इकोनॉमिक यूनियन को जोड़ने के लिए भी यहाँ पर बात की गई। रूस ने एक एक चाइना सिद्धांत के प्रति अपने समर्थन को भी यहाँ पर आगे आने की कोशिश करी है। और जो भी यहाँ पर रशिया ने लड़ाकू विमान, missile system S four hundred, Sukhoi thirty five लड़ाकू जेट, ये सब भी किसको बेचे हैं, चाइना को यहाँ पर दिए हैं। ठीक है भाई, और साथ ही साथ यहाँ पर रशिया यूक्रेन युद्ध के बाद जो भी यहाँ पर जो वो थी ना एनर्जी खरीदने के लिए, गैस खरीदने के लिए, तो वहां पर भी ली है चाइना ने, जो रशिया से जो एनर्जी आती है वो पूरा यहाँ से लिया है। और जो पूरा का पूरा व्यापार करा है वो रूबल या फिर चाइनीज रिम्बिनी में ही यहाँ पर पूरा लेन देन किया है। अगर मैं अभी बात करूं कि रशिया और चाइना के बीच में डिफरेंसेस क्या है, प्रॉब्लम क्या चल रही है, तो दोनों के बीच में कोई जो है औपचारिक सुरक्षा गठजोड़ गठजोड़ नहीं है, सिर्फ व्यापारिक लेन देन ही चल रहा है। और दोनों की स्थिति और कमजोर हो गई कई कई बार, जैसे ये वॉर हुआ तो रशिया की जो सिचुएशन है वो और ज्यादा डाउन होती गई, और रशिया की जो पूरी जो है वो थोड़ा सा अर्थव्यवस्था कहीं ना कहीं से तो डाउन गई है, और जो चाइना है उनकी अर्थव्यवस्था एक बेटर होने लग गई। तो यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि रशिया जो है वो अपनी स्थिति से समझौता करता हुआ दिख रहा है। तो चाइना ने जो है अभी भी क्रीमिया पर जो रशिया ने अटैक किया था ब्लैक सी का 2014 में, उसके ऊपर आज भी कोई बात नहीं करी है। और चाइना यूरोपियन संघ का सबसे बड़ा व्यापारिक साझेदार है और इसलिए वह अपने आर्थिक हितों को समझौता नहीं करना चाहता है। बस वह वॉर ही हो गया पूरे वर्ल्ड में। अगर बात करूं तो काफी इंपैक्ट पड़ा इन चीजों का। वॉर जो है यहाँ पर इसकी वजह से ये सबसे बड़ी, जब पता है जब ये रशिया यूक्रेन वॉर स्टार्ट हुआ था तब बहुत ज्यादा ये खबरें फैलने लग गई थी कि चाइना भी कभी भी अटैक कर लेगा ताइवान के ऊपर, है ना, हांगकांग पर। फिर उसके बाद बहुत सारी चीजें जो है फैलने लग गई थी। तो यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम आई थी कि चाइना एशिया में अपना जो पूरा टेरिटोरियल एक्सपेंशन है ना वो बढ़ाने की कोशिश करेगा। जिससे मैं ये कह सकती हूँ कि इन सब की वजह से जो हमारे बाकी अलायंसेस थे ना वो इंक्रीज हुए, जैसे कि क्वाड। अब क्वाड हम लोगों ने बनाया यूएसए, ऑस्ट्रेलिया, जापान, इंडिया, चारों का क्वाड। ऐसे करके जो अलायंसेस है ना रीजनल, वो ज्यादा बढ़ने लग गए। बर्लिन और टोक्यो भी अब मास्को और बीजिंग की सुरक्षा जैसी चुनौतियों का सामना करने के लिए आपस में व्यय कर रहे हैं, बर्लिन और टोक्यो जैसी जगह। चाइना की फर्म जो है वो यहाँ पर वो और ज्यादा यहाँ पर रूस के साथ व्यापार बढ़ाने की कोशिश करने में ज्यादा उत्साहित नहीं है। तो इस तरीके की चीजें यहाँ पर देखने को मिल रही है। अगर मैं बात करूँ कि इन सबका यहाँ पर जो है क्या इम्पैक्ट पड़ा इंडिया के ऊपर, तो यहाँ पर आप देखेंगे चाइना जो है वो यहाँ पर अब प्रेशर बना रहा है इंडिया के ऊपर, जो भी बॉर्डर के इश्यूज हैं, चाहे वो अरुणाचल प्रदेश की साइड से हैं, लद्दाख की साइड से हैं, तो ये एक प्रॉब्लम हो गया। और इंडिया आप जानते हैं कि सबसे बड़ा डिपेंड करता है रशिया के ऊपर अपने सारे सप्लाईज के लिए, ठीक है। और साथ ही साथ रशिया क्वाड को सपोर्ट नहीं करता है, और रशिया और चाइना मिलकर के क्वाड को क्या बोलते हैं, एशियन नाटो कहते हैं, जिसकी वजह से एक्चुअली में नेटो की वजह से रशिया यूक्रेन वॉर जो स्टार्ट हुआ था। और उसी के साथ साथ यहाँ पर जो है इंडिया अगर यूएसए के साथ ज्यादा जुड़ता जाता है तो ऑब्वियसली आप जानते हो, और इस चाइना और रशिया जुड़ते जाते हैं तो दोनों रिलेशंस आपस में कॉम्प्लिकेट होने की कोशिशें आगे हो सकती है, तो बहुत बड़ी डिप्लोमेसी यहाँ पर बन सकती है, ठीक है भाई। अब आते हैं हम आईसीसी के ऊपर, इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट। ये मैं इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की बात नहीं कर रही हूँ, इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट है। इन्होंने यहाँ पर अरेस्ट वारंट निकाला है व्लादिमीर पुतिन के अगेंस्ट, जो उन्होंने यूक्रेन पे वॉर किया था। अब आप यहाँ पे जानते हैं जो आईसीसी है वो यहाँ पर जो है बच्चों का अवैध निर्वासन, यूक्रेन में कब्जा करने के लिए, इन सब चीजों के लिए जो है बच्चों को अवैध हस्तांतरण करना युद्ध के अपराध में किसको जिम्मेदार ठहराया, पुतिन को, इसलिए उनके ऊपर वारंट निकाला गया है। इन इन लोगों को, बच्चों को अनाथालय, बाल देखभाल गृह यहाँ से ले जाया गया है और ये सारी चीजें उनके साथ करवाई गई हैं जिसके लिए बोला गया है। और जो 24 फरवरी 2022 को यहाँ पर शुरू हुआ था, वहां से ये चीज चलती आ रही है, वहां ये चीज बताया गया। आईसीसी की मैं बात करूं तो आईसीसी इस तरीके की चीजों को देखता है, इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट, जो कि कोई भी क्राइम है, चाहे वो नरसंहार किया गया है, गंभीर अपराध किया गया है, युद्ध अपराध किया गया है, मानवता के विरुद्ध अपराध किया गया है, तो ऐसे सारे आरोपों की जो है रोकने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। ये रोम अवधि, रोम संवधि, रोम स्टैचू के तहत पहली बार एक वर्ल्ड का कोर्ट बनाया गया था जिसने क्रिमिनल के अगेंस्ट काम करना शुरू किया था कि जो वर्ल्ड में पूरे लेवल पे क्राइम चल रहे हैं उनको स्टॉप किया जाएगा। अभी जो कोर्ट है ये बिल्कुल ही लास्ट है ऐसा, और इसकी सीट जो है वो आपकी वही हेग नीदरलैंड्स में है, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के साथ ही है, ठीक है।
इंडिया जो है वो आईसीसी का पार्ट नहीं है, यूएसए चाइना भी नहीं है और इंडिया भी नहीं है। वहां पे छह ऑफिशियल लैंग्वेजेस बोली जाती हैं, मतलब काम होता है पूरा English, French, Arabic, Chinese, Russian, Spanish, बाकी दो यहाँ पर मेन लैंग्वेजेस रहती हैं। और अपनी खुद की कोई पुलिस नहीं है इनकी खुद भी, लेकिन ये पूरे वर्ल्ड लेवल पे सपोर्ट देते हैं क्राइम के अगेंस्ट काम करने के लिए। इसे कहते हैं हम आईसीसी। आईसीसी आईसीसी सारा जो भी नरसंहार हुआ है, जेनोसाइड, उसके अगेंस्ट पूरा काम करता है। चाहे किसी भी एक रिलीजन में, एक पूरे एक कम्युनिटी में लोगों को मारा गया है, मेंटली हार्म किया गया है, उसके अगेंस्ट, ह्यूमैनिटी के अगेंस्ट अगर कोई भी इस तरीके की चीज हुई है जो कि बहुत ज्यादा जो है, जैसे कि बहुत बड़े बड़े क्राइम्स, जैसे कि मर्डर, रेप, इम्प्रिजनमेंट, जबरदस्ती गायब करवा देना, जबरन कारावास करवाना, गुमशुदा करवा देना, महिलाओं और बच्चों के साथ यौन जो है रंगभेद करना या फिर निर्वासन, ऐसे सारे अपराध भी इसके अंदर शामिल है जिसपे ये काम कर सकता है। तो आईसीसी का आपको मैं बस बता रही हूँ। और इसमें वॉर क्रिमिनल क्राइम्स भी आते हैं। वॉर क्राइम्स हम जानते हैं, युद्ध अपराध आप समझते हैं इस चीज को, और आक्रमण का अपराध भी इसी का ही पार्ट है। तो ये सारी जो चीजें हैं ये सब किसके अंदर आती है? आईसीसी के जुरिस्डिक्शन में आती है, जिसका सीधा सीधा तात्पर्य है कि आईसीसी इन सब के अंडर अपने आप को संभालता है। नेक्स्ट आता है टेक्सटाइल सेक्टर। भारत में जो वस्त्र का उद्योग है, यहाँ पर हमारी केंद्र सरकार ने बहुत सारे नए वस्त्र के पार्क बनाने के लिए के उद्देश्य से तमिलनाडु, तेलंगाना, कर्नाटक, गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में बहुत सारे स्थानों का चयन किया। आप भी जानते हैं कि हमारा जो पूरा जीडीपी है उसमें दो परसेंट किसका योगदान है? पूरे वस्त्रों का, टेक्सटाइल्स का। बारह परसेंट इसके अंदर हम निर्यात भी करते हैं और काफी ज्यादा अमाउंट में अगर मैं बात करूं कि मानव निर्मित हमारे जो कपड़े होते हैं उसमें चाइना के बाद इंडिया ही टॉप करता है। और अब बात करूं एक्सपोर्ट हम कितना करते हैं तो वो सब दुनिया में हम सिक्स नंबर पे आते हैं जो हम पूरा एक्सपोर्ट करने में कामयाब हैं। अब इसमें आप जानते हैं कि रॉ मटेरियल जो कच्चा माल होता है वो बहुत ही शॉर्टेज में रहता है। तो कच्चे माल की शॉर्टेज की वजह से चाइना और यूरोप जो है यहाँ पर थोड़ा सा उनका प्रॉब्लम यहाँ पर हुआ, ठीक है, सप्लाई चेन खराब हुई क्योंकि वहां पे कुछ पॉल्यूशन इश्यूज हुए, वहां पे प्रॉब्लम हुई, तो कॉस्ट यहाँ पे बढ़ने लग गई क्योंकि वेदर, कभी पॉलिसीज का चेंज हो जाना, तो जो कच्चे माल की जो लागत थी ना वो काफी बढ़ने लग गई और एनवायरमेंट की प्रॉब्लम्स भी बढ़ने लग गई। आप जानते हैं एनवायरमेंट का केस तो सब जानते हैं। अब संरचना से संबंधी भी प्रॉब्लम आने लग गई और उसके साथ साथ वियतनाम, बांग्लादेश, इन सबको भी थोड़ा सा कंपटीशन फेस होने लग गया। तो इन सब की वजह से सरकार ने काफी सारे यहाँ पर स्टेप्स लिए, जैसे कि हंड्रेड परसेंट एफडीआई कर दिया है, national technical textile mission start किया, नई पॉलिसी लेके आए, एक कैबिनेट कमेटी है जो कि इकोनॉमिक अफेयर्स पे यहाँ पे पूरा काम करती है, टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन फंड स्कीम यहाँ पे स्टार्ट की गई, वुल डेवलपमेंट स्कीम स्टार्ट की गई। तो ऐसे बहुत सारे स्टेप सरकार ने लिए हैं। अब जैसे अभी मैंने आपको कुछ दिन पहले भी बताया था पीएम मित्र स्कीम, ये क्या होगा ना, आपको एक जगह से लेके दूसरी जगह बनने से लेकर के उसको बेचने तक का पूरा जो एक स्टेप होगा ना, वो पीएम मित्र पार्क्स के तहत यहाँ पे बनाए जाएँगे, जिसमें आपको पूरा एक ही सिंगल लोकेशन पे स्टार्टिंग से लेके एंड तक सारा काम होगा। चाहे आपको उसकी बुनाई करनी है, छपाई करनी है, उसमें आपने कुछ भी प्रिंट भी करना है, डाई करना है, कुछ भी एक्स वाई जेड करना है, स्टार्टिंग से लेकर एंड तक सारी चीजें एक साथ की जा सकती हैं। तो सिंगल लोकेशन पे सारा काम होगा, बहुत ही पैसा भी बचेगा, टाइम भी बचेगा और ज्यादा ज्यादा चीजें करने में मदद भी मिलेगी। अगर हमें ये चाहते हैं कि हम ग्लोबल मार्केट में कहीं टॉप पे स्टैंड करें, टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करें, तो हमें सेंटर और स्टेट दोनों के साथ यहाँ पे पूरा चाहिए। स्टेट गवर्नमेंट को हाथों हाथ ही अप्रूवल दे देना चाहिए जगह को बनाने का, और उसी वक्त ही वहाँ पर ट्रीटमेंट प्लांट बनाने शुरू कर देने चाहिए। नेक्स्ट आता है defence acquisition council. Defence acquisition council जो है वो रक्षा अधिकरण परिषद जिसको हम कहते हैं, एक एक इस तरीके की काउंसिल होती है जो कि डिफेंस मिनिस्ट्री में सबसे बड़े लेवल पे काम करती है। अगर हमें किसी के भी साथ कोई डील और अग्रीमेंट या फिर कुछ भी साइन करना है, जैसे कि हमें राफेल को मंगवाना है, एस फोर हंड्रेड मंगाना है, किसी भी टाइप की कोई भी चीज चाहिए, तो डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल होती है, रक्षा अधिग्रहण परिषद, जो कि सारे डिसीजंस को यहाँ पे लेती है डिफेंस से जुड़े हुए। और इसमें अकेले डिफेंस मिनिस्टर नहीं होते, और भी लोग शामिल होते हैं, पर हाँ इसके हेड जो होते हैं वो डिफेंस मिनिस्टर ही होते हैं। तो यहाँ पर डिफेंस मिनिस्टर ने अभी यहाँ पर सत्तर हजार पांच सौ करोड़ जो है उसके लिए यहाँ पर बात करी है कि अगर हमें जरूरत पड़ेगी तो हम यहाँ पर अपना खुद का हार्डवेयर पे इतना पैसा खर्च कर सकते हैं, जिसमें हम लोग और ज्यादा BrahMos missile, marine diesel engine, navy के लिए, आईएफ के सुखोई थर्टीज, इन तरह इस तरह की चीजें भी हम यहाँ पर बना सकते हैं। तो यही है डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल, जिसके अंदर सबसे बड़े कौन यहाँ पर होते हैं, एक तो डिफेंस मिनिस्टर हो गए, उसके अलावा चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ और बाकी आर्मी, नेवी और एयरफोर्स तीनों के चीफ, आर्मी के जनरल, नेवी के एडमिरल और एयरफोर्स के चीफ मार्शल और सीडीएस, सारे लोग मिलकर के बनाते हैं। ये जो है कारगिल वॉर जब हुआ था 1999 ऑपरेशन विजय, उसके बाद इसको 2001 में बनाया गया था। अब ये जो है यहाँ पर पूरा काम करती है, 15 सालों तक के लिए पूरी चीजें बनाती है और ये बताती है कि हम इसमें कौन सी चीजें हम खरीदेंगे, कौन सी चीजें खरीद के फिर इसको यहाँ पे बनाएँगे। जैसे मैं एक एग्जांपल दूँ, हमारी A K two zero three rifles हैं जो आर्मी के पास आज भी हैं। ये A K two zero three rifles जो है ना, आर्मी यहाँ पर इंडिया नहीं बनाता था। अब यहाँ पर हम लोगों ने जो है रशिया का यहाँ पे साथ लिया और मेरठ के अंदर इसको जो है मेरठ में, रायबरेली के अंदर और अमेठी में, ठीक है, अभी वैसे तो उसकी प्रोडक्शन अमेठी में शुरू हो गई है। अमेठी में जो पुरानी राइफल्स है उनकी जगह अब ये A K two zero three rifles बनाई जाएँगी और सात लाख से ज्यादा राइफल्स है जो हमारे जवानों को दी जाएँगी, जिसमें से करीब पचास हजार हमें रशिया बना के सिखाएगा, उसके बाद फिर यहाँ पर उसको सारी प्रोडक्शन इंडिया में स्टार्ट की जाएगी।
ठीक है भाई, तो ये इस तरीके की चीजें देखती है, जो भी 300 करोड़ से ऊपर जितने भी डिसीजन लेने होते हैं वो सारे डिसीजन यही लेती है, बाय एंड मेक भी यही देखती है और सारे ट्रायल वगैरह लेना सारी चीजों के लिए जिम्मेदार है। बढ़ते हैं हमारी नेक्स्ट आर्टिकल पे, वाहन कबाड़ नीति, व्हीकल स्क्रैपेज पॉलिसी। सेंटर जो है यहाँ पर वो तीन हजार करोड़ रुपए दे रही है स्टेट्स को, जिसमें वो जो वाहन का कबाड़ निपटान है उसको प्रोत्साहित करे। जो पुरानी हो गई है यहाँ पर, बिल्कुल पुराने वाहन हो गए हैं, उनको कबाड़ करने के लिए धनराशि जो है सरकार द्वारा दी जा रही है। ये नीति एक अप्रैल 2022 से लागू हो चुकी थी, जिसमें क्या था कि भाई जो भी हमारे एनवायरमेंट के लिए व्हीकल्स सही हैं सिर्फ उन्हीं को चलाने की परमिशन दी जाए और जो पुराने हो चुके हैं उनको यहाँ पर कबाड़ बनाने की जो है वो तैयारी की जाए। तो 2021-22 के बजट में आई थी यहाँ पर जितने भी ओल्ड ऐसे व्हीकल्स हैं, पुराने और अनुपयुक्त वाहन है जिनका एक जीवन चक्र पूरा हो चुका है, अब उनको यहाँ पे नहीं चलाया जाएगा, 15 से 20 साल पुराने हो चुके हैं जो, क्योंकि उनको क्या एक फिटनेस टेस्ट कराया जाएगा, जिस फिटनेस टेस्ट में वो फेल हो जाएँगे तो उनको यहाँ पे हटाना पड़ेगा। ठीक है, और ऐसा करीब करीब इक्यावन लाख ऐसे हल्के मोटर वाहन जिसमें शामिल है जिनको 20 वर्ष से ज्यादा हो गए चलाए, और ऐसे 34 लाख हैं जिनको 15 वर्ष से ज्यादा हो गए। तो ऐसे चीजों को हटाने की जरूरत है और ये पूरा हमारा ministry of road transport and highways यहाँ पे तैयार कर रही है, जिसके बेनिफिट क्या है कि हम नए व्हीकल्स यहाँ पे लेकर के आएँगे और पुराने व्हीकल्स को यहाँ पे हटाया जाएगा और अपनी पुरानी व्हीकल को कबाड़ में बेचने के लिए यहाँ पर वाहन के जो मालिक है उनको यहाँ पर कर में, टैक्स में भी लाभ प्राप्त किया जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर उनको भी फायदा मिलेगा। ऐसा नहीं कि आपने पुराना चीजें बेच दी तो आपको सरकार जबरदस्ती बेचवा बेचवा रही है तो फिर आपको पैसा नहीं मिलेगा उसका। ठीक है, तो ये भी चीजें यहाँ पर की गई है। अब क्या होगा ना कि अगर पुराने व्हीकल्स को हम यहाँ से हटाएँगे तो हमारा जो एनवायरमेंट है उसमें जो प्रदूषण जाता है वो सब भी यहाँ पे हटाया जाएगा और आपके जो टायर वगैरह होंगे अगर वो काम करते होंगे तो उसके लिए आपको प्रॉपर पैसा भी दिया जाएगा। ठीक है, अगर टायर है वो सारी चीजें हैं। और सेफ्टी के मामले में बात करें तो पुरानी जो व्हीकल्स है 15-20 साल पुराने हैं उनसे बेटर काम करेंगे हमारे नए व्हीकल्स, ये इसका एक ऑब्जेक्टिव रखा गया है। ठीक है भाई, तो यही इसके ऊपर चैलेंजेस है कि अभी तो इसका प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर ही नहीं आया जिसके तहत हम पूरा फिटनेस टेस्ट देख सके, सेंटर बना सके जहाँ पे इसको हम कर सके। सबसे पहली चीज तो ये चीज हुई नहीं है भारत के अंदर। प्लस ग्रीन रिकवरी की हम बात कर रहे हैं यहाँ पर, तो उसके लिए टैक्स का सपोर्ट कितना मिलेगा, कैसे होगा, अभी ये सब कुछ भी तय नहीं किया गया है। तो ये सब तय करने की अभी जरूरत है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके का यहाँ पर कार्स के लिए एक पूरा ऑर्गेनाइज अनऑर्गेनाइज पूरा तैयार किया गया, सरकार द्वारा इस चीज को पूरी तरीके से तैयार किया जाएगा, जिसमें ये तय किया जाएगा कि हम इसके बनाने के लिए, इसको पूरा लागू करने के लिए किस प्रकार से चीजों को बढ़ा सकते हैं। अभी पूरा इसमें तैयार ही नहीं किया गया है। ठीक है भाई, तो अभी यहाँ पर तैयारी चल रही है इसके ऊपर, जैसे जैसे कुछ होगा मैं आप लोगों को पूरा इसके बारे में बताऊँगी। लास्ट आर्टिकल है हमारा ट्राइबल कम्युनिटीज के ऊपर, जो हमारी ट्राइबल कम्युनिटीज हैं तमिलनाडु की, उनके दुर्दशा पर। देखो अभी क्या हो रहा है कि तमिलनाडु की जो सरकार है उनकी पुनर्वास की जो जो चुनौतियाँ उनको सामना करना पड़ रहा है। अभी क्या है कि सरकार पे भरोसा नहीं है पहली बात तो लोगों को। वो कह रहे हैं कि हमारा जो है पुनर्वास और जंगल दोनों को कोई फायदा नहीं हो रहा है इसमें। तो आदिवासी जो लोग हैं ना वहाँ के, उनको सबसे ज्यादा प्रॉब्लम हो रही है तमिलनाडु में। तो यहाँ पर लोगों के बहुत सारे इश्यूज हैं। सरकार अपना जो जो कह रही थी कि हम लोग आपको पूरा यहाँ पर एक प्रावधान देंगे, आपको पूरा सपोर्ट किया जाएगा, अभी तक यहाँ पर जो है सपोर्ट और प्रावधान पूरी तरीके से नहीं दिया सरकार के रूप में, अभी सारी चीजें नहीं आई हैं। तो अभी सरकार की जो कमी चल रही है तो वो भी प्रॉब्लम है। लोगों को ये भी समस्या जो है प्रॉब्लम कर रही है कि अगर कल को हम अपने जो है रिलोकेशन होते हैं यहाँ पर, तो उससे क्या होगा, रिलोकेशन होने की वजह से जो हमारे जो फॉरेस्ट से जुड़े हुए जितने भी धर्म की चीजें हैं वो हमसे छीन ली जाएँगी। जो हमारे फॉरेस्ट से जुड़े हुए जितनी भी चीजें हैं वो सब यहाँ पर हमसे सारा कुछ छीन लिया जाएगा। साथ ही साथ और जो बहुत सारे लॉज हैं वो भी यहाँ पर टूट रहे हैं। जैसे कि लॉज क्या हो गए, जैसे ये 2006 का एक्ट आया था, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि आप किसी भी फॉरेस्ट में रहने वाले शेड्यूल्ड ट्राइब पीपल को आप हटा नहीं सकते हो जब तक सदस्य को उनके अधीन भूमिका से आप बेदखल नहीं किया जाएगा, ना ही कब्जा किया जाएगा, जब तक आप पूरा यहाँ पर सत्यापन की प्रक्रिया पूरी नहीं कर लेती हो। और साथ ही 2013 का भी जो एक्ट है वो भी यहाँ पर जो है वो हटा दिया जा रहा है पूरा। तो इस तरीके की चीजें यहाँ पर देखने को मिल रही हैं। पीसा एक्ट याद है, पीसा सबको पंचायत में आप लोगों ने पढ़ा होगा, 1996 का ये एक्ट है। तो इस तरीके की चीजें जो है वो बढ़ावा दे रही है। कौन सी बहुत सारी चीजें हैं जो हमको यहाँ पर प्रॉब्लम जो है किसी ना किसी रूप में दे रही है। तो इस तरीके से आप इसको याद रखिएगा, ये सारी चीजें जो है एग्जाम में पूछी जाती हैं। कौन से एक्ट का इससे नुकसान हो रहा है, कौन सी किस तरीके की चीजें हैं, तो वो हम लोगों से इस तरीके का सवाल पूछा जा सकता है। बढ़ते हैं हम आज के क्वेश्चंस की तरफ। पहला क्वेश्चन है इंडिया की रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर, ठीक है। इंडिया की रिन्यूएबल अक्षय ऊर्जा विकास एजेंसी, इंडिया की रिन्यूएबल एनर्जी का जो एक अलग से डिपार्टमेंट है, तो वो डिपार्टमेंट के ऊपर ही यहाँ पर क्वेश्चन है। देखो ये एक तरीके की आज के समय की अगर मैं बात करूँ तो ये 1987 में बनी थी। ये जो पूरी है ये 1987 में बनाई गई थी और ये आज भी मिनी रत्ना की कैटेगरी में आती है, जिसका काम है आरबीआई के साथ मिल करके, मतलब पैसा पूरा लेकर के जो है जितने भी नवीकरणीय ऊर्जा है उनसे जुड़े हुए जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं उनको कंप्लीट करना, ठीक है। इसको शॉर्ट में I R E D A भी कहते हैं, जो कि रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर पूरा काम करते हैं। मिनी रत्ना जिसका काम सिर्फ और सिर्फ जो मिनिस्ट्री है हमारी रिन्यूएबल एनर्जी वाली, उसके हिसाब से पूरा काम करना। तो ये इस तरीके से पूरी एक ऑर्गेनाइजेशन चलती है। इसको प्लीज आप लिख लीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इससे क्वेश्चन बन सकता है आपके एग्जाम में। इसका काम क्या है, कैसे है, कब बनाई गई थी, इस तरीके से आपसे सीधा सीधा सवाल इसके ऊपर भी बन सकता है। तो ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में आता है, इसको भी आप लर्न कर लीजिएगा, लिख लीजिएगा। फिर आता है हमारे कमर्शियल। अब ये आप लोगों ने बहुत कम स्टूडेंट्स ने सुना होगा, कोर्ट्स के बारे में आपने जरूर सुना होगा, पर ये कमर्शियल कोर्ट्स क्या होते हैं ये आपने नहीं सुना होगा। तो देखो कमर्शियल कोर्ट्स एक्चुअली में है क्या, समझते हैं इस चीज को। देखो कमर्शियल कोर्ट्स एक अलग से यूनिट बनी है। कमर्शियल कोर्ट्स भारत में हर जगह पर है, ठीक है, बहुत सारी जगह पे, मैं ये नहीं कहूँगी कि हर जगह पे है। तो 2015 में एक एक्ट आया था जिसने ये बोला था कि स्टेट और डिस्ट्रिक्ट लेवल पर हम एक कमर्शियल कोर्ट्स बनाएंगे जो कि उस स्टेट के हाई कोर्ट के साथ कंसल्टेशन करने के बाद बननी चाहिए। तो यहाँ पर इसी प्रकार से ये एक एक्ट लाया गया था कमर्शियल कोर्ट्स का, बहुत कम सुनने में आता है ये, लेकिन एग्जिस्ट करते हैं ये एक्ट के तहत। सुप्रीम कोर्ट ने भी इसको पास पूरा किया था और एक बुक इसकी भी अलग से आती है। क्या मैंने कभी एक टाइम पर इस बुक के बारे में थोड़ा सा पढ़ा था, मतलब पूरा डिटेल में तो नहीं, पर काफी चीजें इसके बारे में पढ़ी थी। तो हम यहाँ पर ऐसा कोई भी डिस्प्यूट है जो कि कॉन्ट्रैक्ट से जुड़ा हुआ है, कमर्शियल कामों से। कॉन्ट्रैक्ट का मेरा मतलब क्या है, जैसे कि कोई भी गुड्स एंड सर्विसेज, वस्तु और सेवाओं से जुड़ा हुआ कोई काम है, कोई कंस्ट्रक्शन का है, रियल एस्टेट का कोई प्रोजेक्ट है, ऐसे सब जुड़े हुए जो भी विवाद होते हैं ना, उसके लिए यहाँ पर जो है एक कमर्शियल कोर्ट बनाने की बात की गई थी। क्योंकि आप जानते हैं कि कमर्शियल डिस्प्यूट बहुत बढ़ते जा रहे हैं, क्योंकि एंटरप्रेन्योरशिप भी बढ़ती जा रही है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट भी भारत बहुत अच्छे लेवल पे करता है, तो हमारे जो कमर्शियलाइज्ड चीजें हैं ना वो बहुत बढ़ती जा रही है। उसके लिए क्या करना पड़ेगा, उसके लिए हमें एक अलग से कोर्ट बनाना पड़ेगा। तो यहाँ पर ये बात की गई है कि इस बिल के अंदर हम लोग एक हाई कोर्ट की भी एक कमर्शियल डिवीजन निकालेंगे जो कम से कम एक करोड़ रुपए की जो इन्वेस्टमेंट है उसके ऊपर बात करेगी। अब इसको बिल जो है, पहले यहाँ पर बात थी कि भाई एक करोड़ से ऊपर की बात होगी, लेकिन अब इसने सिर्फ तीन लाख रुपए कर दी है कि तीन लाख से ऊपर जितने भी डिस्प्यूट्स होंगे वो एक कमर्शियल कोर्ट यहाँ पे हैंडल कर सकता है। इनके पास भी पूरा वही जैसे हाई कोर्ट अपना पूरा डिसीजन देते हैं, ऐसे इनके पास भी पूरा डिसीजन होगा। और अगर कोई भी ऐसा डिस्प्यूट होता है जिसमें तीन लाख से ऊपर तक की बात होती है और अ, ऐसा कोई भी प्रॉब्लम आ जाती है तो ये यहाँ पर बनाया जाएगा। तो कमर्शियल कोर्ट 2015 याद रखिएगा, इस पे सवाल आपके एग्जाम में बन सकता है। इसका सबसे बड़ा काम है अ, सबसे ज्यादा कमर्शियल केसेस को फास्ट ट्रैक करना। आप ये कह सकते हैं ये फास्ट ट्रैक कोर्ट है किसका, कमर्शियल बिजनेस का, वाणिज्य जो भी बिजनेस है ना उनका फास्ट ट्रैक कोर्ट है, ठीक है। तो यहाँ पर एक बनाया गया है इसको। बाकी देखिए इस पूरे के अंदर अभी तक जो हाई कोर्ट का जस्टिस है ना, हाई कोर्ट का सीजे है, उससे पूछ के ही ये बनाया जाएगा। अभी तक इस पे देखो पूरी कोई वैल्यू तैयार नहीं, कई बार एक करोड़ और कई बार तीन लाख, इस पे पूरी एक वैल्यू तैयार नहीं है। तो याद रखिएगा अभी कोई पूरी वैल्यू तैयार नहीं है, ठीक है। और प्रेसिडेंट का इससे कोई मतलब नहीं है। आज के टाइम पीरियड में दिल्ली, बॉम्बे, कलकत्ता, मद्रास, हिमाचल प्रदेश वगैरह यहाँ पर बना दिया गया है और राजस्थान में भी है। लेकिन प्रेसिडेंट, एक बार एक क्वेश्चन आया था इसके ऊपर कि इसको बनाने के लिए प्रेसिडेंट की रिकमेंडेशन चाहिए होती है, तो वो गलत है। प्रेसिडेंट की रिकमेंडेशन आपको नहीं चाहिए होती है, आप सीधा सीधा यहाँ पर किससे बना सकते हो, उस स्टेट के चीफ जस्टिस से पूछ करके। तो ये आपका एक क्वेश्चन जो है ये मेंस में भी बन सकता है, वाणिज्य न्यायालय क्या है और इनका काम अगर हम बनाते हैं हाई कोर्ट के तहत ये बनाया जाता है और ज्यादा, तो इसका क्या ऑब्जेक्टिव रहेगा, ये कितने अच्छे से काम कर सकता है। तो इसको भी आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, इससे सीधा सीधा क्वेश्चन बन सकता है। और जो मैं अभी आपके सामने क्वेश्चन लेके आई हूँ ये तो बहुत ज्यादा मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट रहेगा, इसको आप लोग लिख लीजिएगा, अच्छे से नोट कर लीजिएगा, इस पे तो डेफिनेटली चांस है कि क्वेश्चन बन ही सकता है। यहाँ तक के थे आज के हमारे आर्टिकल, ज्यादा बड़ा लेक्चर नहीं था, लेकिन आप इसको लिख करके लर्न जरूर कीजिएगा और भूलिएगा मत इन कमर्शियल कोर्ट्स के बारे में पढ़ना। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट लेक्चर में इसी तरीके के और नए आठ टॉपिक्स को कवर करने के लिए। धन्यवाद, शुक्रिया, जय हिंद।